हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है विशाल और आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल MR. DHARONIYA पर। तो गाइस आज की वीडियो पर मैं आपको एक अमेजिंग और शानदार चीज बना के दिखाने वाला हूं। तो गाइस ये है हमारी शानदार चीज, यहाँ पर मैं बना के दिखाने वाला हूं आप सभी को एक रोबोटिक्स JCB आर्म, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो ये जो JCB होती है उसी टाइप की पूरी आर्म मैंने बनाई है और इसको बनाया है पूरा एमडीएफ बोर्ड, इंजेक्शन और पाइप के द्वारा। तो गाइस इसके साथ में कंट्रोलर भी है, जैसे ये देख सकते हो इन कंट्रोलर्स को आप जैसे इस टाइप से घुमाओगे तो ये जो हमारी JCB है ये मूव करेगी यहाँ पर। तो देख सकते हो ये जो JCB इस टाइप से मूव करती है, इसको अगर हम घुमाना हो तो इस टाइप से घूम सकती है और इस टाइप से घूम सकती है। गाइस ये पूरी की पूरी JCB जैसे काम करती है, जैसे मैंने आपको वीडियो में पहले स्टार्टिंग में दिखाया था। तो गाइस इसको कैसे बनाया है मैं इस वाली वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं। तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और मज़ेदार वीडियो होने वाली है, तो वीडियो को कर दीजिए लाइक अगर अच्छी लगती है तो। और गाइस चालू करते हैं आज का वीडियो। और गाइस रुकिए अभी, गाइस इस वीडियो को कैसे शूट किया गया है, कैसे क्या हुआ, सब कुछ अगर आपको देखना है, बिहाइंड द सीन देखना है इस वाले वीडियो का, तो आपको अपने व्लॉग वाले चैनल पे वीडियोस मिल जाएगा। जैसे आज ये वीडियो आ चुकी 24 घंटे के अंदर आपको इसका बिहाइंड द सीन भी मिल जाएगा। तो फटाफट से अपना जो व्लॉग वाला चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, VLOGS WITH VISHAL उस नाम से आपको चैनल मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी जहां पर आपको बिहाइंड द सीन या फिर कहीं घूमने के लिए जाते हैं वहां का आपको वीडियोस मिल जाएगा। या फिर मैं कुछ दिनों बाद अपने रूम का टूर भी आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे मेरे रूम है, कैसे क्या सब हमने लाइटें लगा रखी है, कैसे हम शूट करते हैं, सब कुछ आपको मिलने मिलने वाला है। तो चालू करते हैं वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर तो सब्सक्राइब कर देना। मेरा नाम विशाल और आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल MR. DHARONIYA पर। तो भाई यहाँ पर सबसे पहले मैं एक एमडीएफ बोर्ड का पीस यूज़ करूँगा। और गाइज एमडीएफ बोर्ड जो आपको प्लाईवुड की शॉप पर इजीली मिल जाएगा, अगर नहीं मिलता है आपको तो आप सिक्स एम एम प्लाईवुड का भी यूज़ कर सकते हो। अब गाइज यहाँ पर मैं तीन सेंटीमीटर की यहाँ पर पट्टियाँ कट करूँगा इस एमडीएफ बोर्ड की, जिससे हम आर्म बना सकेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले स्केल से थ्री सेंटीमीटर यहाँ पर माप ले लेता हूँ और यहाँ पर देख सकते हो इस टाइप से मैं इन पीसेस को कट कर लेता हूँ। और गाइज इनको कट करने के बाद हम बड़ा वाला पीस यूज़ करेंगे हम, जिसकी साइज़ आपको स्क्रीन पे दिख रही है, उस साइज़ से आप कट कर लीजिए। अब जो हमने पीस कट किए हैं इनके जो कोने हैं उनको यहाँ पर राउंड शेप में हम कट करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर मैं एक ढक्कन का यूज़ कर रहा हूँ, जो हमारा कोका कोला का ढक्कन होता है, उसको लेने के बाद यहाँ पर हम गोल मार्किंग कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर इसे मैं ग्लैंडर के द्वारा अच्छे से राउंड शेप में दे दूँगा। अगर आपके पास ग्लैंडर नहीं है तो गाइज आप सैंड पेपर का भी यूज़ कर सकते हो और इसको घिस सकते हो आराम से। थोड़ा बहुत टाइम लगेगा लेकिन आराम से काम हो जाएगा आपका इजीली, ठीक है। तो इस टाइप से हम इसे राउंड शेप दे देंगे। अब यहाँ पर मैं दो एमडीएफ बोर्ड का टुकड़े कट करूँगा, जिसे देख सकते हो यहाँ पर पतली साइज के ये टुकड़े हैं।
और हमारी जो दो आर्म होगी, इन दोनों आर्म को जोड़ने के लिए इन दोनों का हम यूज़ करेंगे। तो कैसे जोड़ते हैं मैं आपको वीडियो में दिखाता हूँ, आप वीडियो को पूरा देखिए, काफ़ी मज़ा आने वाला है। गाइस इसको बनाते समय मुझे काफ़ी प्रॉब्लम्स भी आई, मैं आपको प्रॉब्लम भी दिखा दूंगा वीडियो में क्या क्या प्रॉब्लम आती है, जिससे आप अगर बनाते हो तो आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। वीडियो को पूरा देखना, काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिलने वाला है आपको। तो एक आर्म हम लेंगे, कोई सी भी आर्म ले सकते हो आप, लेकिन जहाँ तक हो सके आप नीचे वाली आर्म जो होती है उसी का यूज़ करना। और इस टाइप से जो हमारे पतले वाले एमडीएफ बोर्ड के टुकड़े हैं उनको इस टाइप से दोनों साइड में चिपका लेंगे। अब हमारा जो ऊपर वाला जो आर्म का टुकड़ा है उसको हम यहाँ पर इस टाइप से लगाएंगे। तो इसके लिए यहाँ पर एक होल करना होगा ताकि ये मूव कर सके फ्रीली। तो इसके बीच में यहाँ पर मैं आर्म के अंदर होल कर दूंगा और हमारे जो देख सकते हो इस टाइप से हमें होल करना है। और नट और बोल्ट लूँगा यहाँ पर। तो गाइस नट बोल्ट आपको हार्डवेयर की शॉप पर इजीली मिल जाएंगे एक दो रुपये के, ठीक है। तो आप दस पंद्रह लेके आ जाना, काम में आएंगे, कभी घर पे पड़े रहेंगे तो भी आपको यूज़ में आते रहेंगे। तो इस टाइप से देख लीजिए हमारी आर्म यहाँ पे बन चुकी है और ये इस टाइप से मूव कर रही है ऊपर नीचे की साइड में। तो काफ़ी अच्छे से ये मूव कर रही है, ज़्यादा टाइट आपको नट बोल्ट नहीं कसना है, ढीला ही रखना है इसको। अब हमारी जो हमने यहाँ पर लगाया इसी टाइप से आगे की साइड में भी हमें आर्म कसनी है। तो यहाँ पर देख लीजिए मैंने इस टाइप से कस दी है, लेकिन इसको थोड़ा मैंने बीच में यहाँ पर होल करने के बाद कसा है इस टाइप से, ठीक है। अब यहाँ पर मैं एक राउंड शेप यूज़ कर रहा हूँ एमडीएफ बोर्ड का टुकड़े का, और हमारी जो आर्म है इसको यहाँ पर इस टाइप से लगाऊंगा ऊपर की साइड में, ठीक है। इसको चिपकाने के लिए यहाँ पर सुपर ग्लू का यूज़ कर रहा हूँ गाइस। ये बोतल जो आपको पचास रुपये में ईजिली मिल जाएगी, आप इसका यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पर गाइस हमें यहाँ पर हाइड्रोलिक्स बनाने के लिए यहाँ पर मैं इंजेक्शन का यूज़ करूँगा। आप सभी जानते ही हो इंजेक्शन किस टाइप का होता है। तो यहाँ पर टेन एम एम का टेन एम एल का मैं इंजेक्शन का यूज़ करूँगा, ठीक है। तो गाइस आपको नया लेके आना है, पुराना नहीं लेना है, क्योंकि पुराने में काफ़ी बैक्टीरियाज होते हैं, बीमारी लग सकती है कुछ भी, और आप सभी भी जानते हो अभी कोरोना चल रहा है, तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर इस टाइप का नट लूँगा मैं बड़ी साइज का, और जो हमने यहाँ पर इंजेक्शन के अंदर एक होल किया है उसे जिप टाइप के द्वारा हम हमारा जो नट है उसको बांध देंगे ऊपर की साइड में, वीडियो में जैसे आपको देख रहा है उसी टाइप से। अब यहाँ पर सुपर ग्लू से इसको चिपका देंगे ताकि इधर उधर भागे नहीं, निकले नहीं, ठीक है। और इस टाइप का एक लंबा वाला थ्री सेंटीमीटर वाला आपको थ्री सेंटीमीटर थ्री इंच वाला यहाँ पर आपको नट बोल्ट लेना है। और यहाँ पर आर्म के बीच में मैंने होल कर रखा है एक, उसके अंदर इस टाइप से लगा देंगे, दोनों साइड में निकलना चाहिए ये, ठीक है। अब इंजेक्शन ले रहा हूँ मैं और कुछ जिप टाइज ले रहा हूँ यहाँ पर इस टाइप से, और जिप टाई को मैं यहाँ पर इस टाइप से बांध दूंगा। इसके बाद एक जिप टाई बांधने के बाद दूसरी जिप टाई इसके अंदर की साइड में डालना है, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ। वीडियो को आप पूरा देखिए, आपको पूरा नॉलेज मिल जाएगा। अगर आप स्किप करोगे तो आपको बहुत सारे पार्ट छूट जाएंगे, ठीक है। तो जो हमने एक जिप टाइप बाँध दी, उसके पीछे की साइड में दूसरी वाली लगा दी, जैसे आप वीडियो में देख रहे हो। और इसके जो ऊपर वाले हिस्से उनको कट करने के बाद सुपर ग्लू से हम चिपका देंगे यहाँ पर। सुपर ग्लू से चिपकाने से पहले आपको ध्यान रखना है, इंजेक्शन को अच्छे से रफ करना है आपको सैंड पेपर से, वरना ये बाद में निकल जाएगा। ये प्रॉब्लम मुझे आई थी इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब हमारी जो नीचे वाली जो आर्म है उसके बीच में मैंने होल कर रखा है जहाँ पर हम इंजेक्शन को लगाएंगे, ठीक है। तो इस टाइप से जो हमारा इंजेक्शन है वो हमारा यहाँ पर हाइड्रोलिक का काम करेगा, ठीक है। तो ये आर्म को ऊपर नीचे साइड में मूव करने वाला है। तो देख लीजिए यहाँ पर हमारे जो आर्म है काफ़ी अच्छी तरीके से ऊपर और नीचे की साइड में मूव कर रही है। इसको हम बाद में दूसरे इंजेक्शन से लगाकर फ्रीली मूव करवाएंगे। तो अब यहाँ पर देख लीजिए, आपने देखा होगा बहुत सारे भाई बोतल चढ़ती है हमारे हमारे नहीं, या फिर जो रोगी होता है उसके चढ़ती है। मैं भगवान से दुआ करूँगा कि अपने किसी भी फैमिली मेम्बर की ना चढ़े। तो यहाँ पर देख लीजिए इसके आगे साइड में एक रबर आता है इस टाइप का, इस रबर को हम यहाँ पर कट कर लेंगे और जो हमारी नली थी उसको फेंकना नहीं है अभी, उसका भी हम यूज़ में लेंगे आगे, ठीक है। ये भी आपको सारा का सारा जो इंजेक्शन है और ये जो आप देख सकते हो जो मैंने आपको नली दिखाई है, ये गाइस आपको मेडिकल शॉप पर इजीली मिल जाएगी। बीस रुपये दस रुपये की आपको मिल जाएगी, ठीक है। इंजेक्शन पाँच रुपये का मिलेगा और ये जो नली है आपको बीस रुपये के आसपास मिल जाएगी। और जो हमने रबर कट किया था इसको इंजेक्शन के यहाँ पर लगाना इस टाइप से, ताकि ये जो इंजेक्शन बाहर ना निकले। अब यहाँ पर एक पाइप का टुकड़ा यूज़ कर रहा हूँ मैं, ठीक है। और इसकी साइज स्क्रीन पे दिख रही है आपको। इसको यहाँ पर मैंने बीच में से इस टाइप से कट कर लिया, जैसे आप वीडियो में देख लीजिए। और इसको मैं गर्म करूँगा यहाँ पर। गर्म करने के बाद जो हमारा JCB की बकेट बकेट जो होती है उस टाइप का यहाँ पर शेप दे दूँगा। अगर आपके पास ये ब्लू टॉर्च नहीं है तो आप गैस के अंदर भी इसको गर्म कर सकते हो और वहाँ पर इस टाइप से शेप दे दीजिए आप इसको, ठीक है। इस टाइप से शेप देने के बाद यहाँ पर मैं एक प्लास्टिक की शीट यूज़ करूँगा। इसको भी मैंने पाइप जो होता है उसको गर्म करने के बाद इस टाइप से शीट बनाई है और यहाँ पर इसका मैं माप ले लूँगा इस टाइप से बाहर से बाहर, और थोड़े बड़ी साइज़ में यहाँ पर कट कर लूँगा मैं। और जो हमारा बकेट है उसको यहाँ पर इस टाइप से चिपका दूँगा। तो सुपर ग्लू के द्वारा इसको चिपकाएंगे हम। और ध्यान रखना आपको गाइज, इस सुपर ग्लू से कुछ भी चिपकाते हो आप तो उससे पहले आप उसे रफ कर लीजिए एक बार, ताकि ये अच्छे से चिपकाएगा। अगर आप डायरेक्ट चिपकाओगे तो वो क्या होता है, इस काफ़ी स्मूथ होता है, इसलिए वो अच्छे से पकड़ नहीं कर पाता है। इसको यहाँ पर हमने कट कर लिया और अच्छे से रेगमाल से घिस लिया। तो इस टाइप से देख लीजिए हमारा बकेट बन चुका है। अब हमें बकेट के क्या करना है, इसे आर्म पे लगाना होगा। तो इसलिए यहाँ पर एम डी बोर्ड का टुकड़ा यूज़ करूँगा इस टाइप से मैं, और इसके बिल्कुल मिडल पॉइंट में ऊपर की साइड में इस टुकड़े को, एम डी बोर्ड के टुकड़े को हम यहाँ पर लगा देंगे, ठीक है। और गाइज़ ये जितने भी पार्ट्स है मैंने खुद ने बनाए, इनका नाम पता मुझे पता नहीं क्योंकि यार कहीं लिखा हुआ तो है नहीं था। तो इसके बाद यहाँ पर देख लीजिए एक जो होता है हमारे जो किताब में लिखा होता है एक, उस टाइप से बुक में जो लिखा होता है उस टाइप का मैंने एक पीस कट किया है। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो इस टाइप के पार्ट्स का, क्योंकि गाइस इन पार्ट्स का नाम कुछ भी नहीं है अभी, क्योंकि ये मैंने खुद ने बनाया है। तो इन्हों के पार्ट्स के नाम तो यार अब मैं ही रखूँगा, तो मैंने एक नाम रखा है इसका। और इसके बाद हम ऊपर नीचे की साइड में दो होल कर लेंगे एक एक दोनों में, और हमारी आर्म के नीचे अंदर की साइड में इसको लगाना होगा बकेट को। तो यहाँ पर देख लीजिए जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ इस टाइप से आप इसको लगा दीजिए, ठीक है।
क्योंकि गाइज़ ये जो वीडियो है मैंने खुद ने अपने माइंड से बनाई सारा का सारा सिस्टम इसका। तो इसके जो पार्ट्स है बहुत सारे वो कहीं आपको मिलेंगे नहीं, ये सारे पार्ट्स मैंने खुद ने बनाए। तो इनके जो डिज़ाइन है उनका भी नाम पता कुछ है नहीं अभी, क्योंकि ये नया इन्वेंशन हुआ है। तो इन्वेंशन नहीं है, JCB तो ऑलरेडी बन चुकी थी, लेकिन इसके जो पार्ट्स है मैंने छोटे छोटे पार्ट्स बनाए, इनके नाम पते कहीं नहीं मिलेंगे आपको, ठीक है। तो ये आप जैसे वीडियो देख लिए, आप वीडियो के अंदर जो आप आर्म से देख रहे हैं इनकी इसी टाइप से आपको बनाना है। अब नट बोल्ट और एक वाइसर लूँगा मैं, और जो नीचे की साइड में मैंने गोल साइज का एम डी ए बोर्ड का टुकड़ा लगाया था उसके अंदर की साइड में इस नट बोल्ट को लगाना है और यहाँ पर सुपर ग्लू से इसको चिपका देना है। अब यहाँ पर एक दूसरा एम डी ए बोर्ड का टुकड़ा यूज़ कर रहा हूँ मैं, और इसके आगे की साइड में मिडल पॉइंट में यहाँ पर एक होल कर लूँगा मैं। अब जो हमने होल किया है इसको इस टाइप से लगाना है, और हमारा जो नट बोल्ट है उसको वाइसर के द्वारा इस टाइप से वाइसर भी लगाएंगे बीच में, और यहाँ पर अच्छे से टाइट कर देंगे। तो गाइज़ ये क्या होगा कि जो हमारे आर्म है वो लेफ्ट राइट मूव करने के लिए इस टाइप से रहेगी। आपको ध्यान रखना है इसके अंदर दो नट लगाने, बोल्ट लगाने, ठीक है, नट बोल्ट लगाने, और इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है, आराम से मूव करना चाहिए। और गाइस ये जो हमारा नट बोल्ट लगा है नीचे की साइड में टच होगा, इसलिए यहाँ पर देख सकते हो मैंने फ्रेम बनाई इसकी। तो सुपर ग्लू से आप चार लकड़ी का टुकड़ा लगा दीजिए, ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। अब इस टाइप का एक बड़ी साइज का मैं एम डी बोर्ड का टुकड़ा यूज़ कर रहा हूँ। इसकी साइज़ अपने हिसाब से रख सकते हो, कितना भी बड़ा आप रख सकते हो। और यहाँ पर हमारे आर्म को इस टाइप से हम लगा देंगे सुपर ग्लू के द्वारा, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पर मैं इसको इस टाइप से चिपका दूंगा सुपर ग्लू के द्वारा, और ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो गाइज़ अब हमें क्या करना है, देख सकते हो ये हमारी इस टाइप से मूव कर रही है। तो हमें यहाँ पर एक इंजेक्शन लगाना होगा ताकि ये आराम से मूव कर सके। हम जब इसको कंट्रोल करेंगे उस टाइम से ऑटोमेटिक हो जाएगी। तो जैसे हमने आर्म में यहाँ पे इंजेक्शन लगाया था उसी टाइप से यहाँ पर मैंने इंजेक्शन लगा दिया, नट बोल्ट लगाकर और जिप टाई लगाकर, ठीक है। तो इस टाइप से आपको लगाना है। जब भी गाइज़ ये हमारी इंजेक्शन के अंदर फ्यूल जाएगा, मतलब लिक्विड जाएगा, तो ये आगे पीछे इस टाइप से मूव करेगा। अब इस इंजेक्शन के अंदर हमें लिक्विड भेजना होगा, तो इसके लिए यहाँ पर मैं नली का यूज़ करूँगा। तो जैसे मैंने आपको दिखाई थी पहले, जो हमारी हाथों में लगती है वो नली मेडिकल शॉप पर आपको ईजिली मिल जाएगी। वहाँ से आप लेने के बाद यहाँ पर इस टाइप से लगाना और जिप टाई से इसे अच्छे से टाइट करना है। अब मैं एक लकड़ी का टुकड़ा यूज़ कर रहा हूँ, इसका जो साइज़ है वो कस्टम है, कोई ऐसा फिक्स साइज़ नहीं कि इसी टाइप का रखना है आपको, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हो पंद्रह से बीस सेंटीमीटर की मैंने एक लकड़ी का टुकड़ा यूज़ कर रहा हूँ, और इसके आगे की साइड में यहाँ पर एक होल कर दिया मैंने इस टाइप से। और एक ब्लैक कलर का जो स्क्रू के अंदर, लकड़ी के अंदर कसने का जो स्क्रू होता है वो यहाँ पर ले रहा हूँ मैं, और इसको यहाँ पर इस टाइप से कस दूंगा इस लकड़ी के अंदर। तो इसको यहाँ पर ज़्यादा टाइट नहीं कसना है, इतना ज़्यादा टाइट भी नहीं और ज़्यादा ढीला भी नहीं, ठीक है। मूव करना चाहिए इस टाइप से। इस टाइप के मैंने चार पीसेस बनाए गाइस, और ये गाइस हमारे कंट्रोलर बनने वाले हैं यहाँ पर। तो इन कंट्रोलर को हम यहाँ पर पीछे की साइड में हमारा एम डी बोर्ड का जो टुकड़ा है, आर्म के जो पीछे वाला भाग है, उसके यहाँ पर लगाएंगे इस टाइप से।
तो इनको यहाँ पर सुपर ग्लू से मैं सबसे पहले चिपकाऊंगा, उसके बाद पीछे की साइड से एक होल करने के बाद इनके अंदर यहाँ पर ब्लैक कलर के जो स्क्रू है उनको टाइट कर दूंगा। तो यहाँ पर देख लीजिए, वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैं फटाफट से आपको करके दिखा दिया मैंने। यहाँ पर इस टाइप से आपको ब्लैक कलर के स्क्रू लगाने, ब्लैक कलर के स्क्रू इसलिए लगाने गाइस ताकि ये मजबूती अच्छे से बनी हुई रहे। अब यहाँ पर देख लीजिए हमारे जो इंजेक्शन है जैसे हमने आर्म में लगाए थे उसी टाइप से यहाँ पर भी लगाने। तो इनके लिए यहाँ पर मैंने लकड़ी के टुकड़े लगाए चार आगे की साइड में और हमारे इंजेक्शन को इस टाइप से फिट कर दिया है, ठीक है। ज़्यादा कुछ कठिन काम नहीं, जैसे हमने आर्म में लगाया था उसी टाइप से यहाँ पर इसको लगा के दिखाया है, देख सकते हो। जैसे हम इस हमारे लकड़ी के टुकड़े को आगे लेंगे तो ये हमारा ऊपर नीचे साइड में और इंजेक्शन बंद चालू होंगे यहाँ पर, जिससे हमारा दूसरा वाला जो इंजेक्शन लगा हुआ रहेगा इसके पाइप के द्वारा वो काम करेगा यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर जितने भी हमारे इंजेक्शन थे उनके अंदर मैंने यहाँ पर क्या किया है, नली लगा दी है। अब इन नली के अंदर हमें क्या करना है, पानी डालना है। तो यहाँ पर हम इस टाइप से इंजेक्शन की नली को लगाएंगे और आपको ध्यान रखना है इसके अंदर बिल्कुल भी एयर नहीं रहनी चाहिए, ठीक है। और हम यहाँ पर इस टाइप से लगाने के बाद दूसरे वाले इंजेक्शन से इसको कनेक्ट कर देंगे। सो गाइस फाइनली हमारी जो आर्म है यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है, इस टाइप से देख सकते हो आप। और इसकी जो लुकिंग लग रही है गाइस बिल्कुल ओरिजिनल जो JCB होती है उस टाइप की लग रही है यहाँ पर, ठीक है। ये हमारे कंट्रोलर्स है और ये हमारी आर्म है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ और थोड़ा दिखा देता हूँ, क्योंकि मैंने ना यहाँ पर फटाफट से काम कर दिया था ताकि वीडियो लंबी ना हो। तो यहाँ पर जो हमने नली लगाई है इसके अंदर सारे के अंदर पानी भर रखा है, जैसे कि ये इंजेक्शन लगा हुआ है, ठीक है। इंजेक्शन के अंदर यहाँ से नली जाकर हमारी इस टाइप से ये आ रही है, ठीक है। तो हमारा इस इंजेक्शन के अंदर अगर पानी भरा हुआ है फुल, तो हमारा दूसरा वाला जो इंजेक्शन है उसके अंदर बिल्कुल पानी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल दबा हुआ होना चाहिए। एक फुल हुआ होना चाहिए, एक दबा हुआ होना चाहिए। अगर दोनों के अंदर पानी डाल दोगे आप तो वो चलेंगे नहीं, ठीक है। तो एक खाली और एक भरा हुआ रहना चाहिए। जब अब इसको हम खींचेंगे ना तो इसका पानी सारा इधर आ जाएगा और वो वैक्यूम क्रिएट होगा तो मतलब बंद हो जाएगा। इसी टाइप से पूरा वर्क करेगा। तो हमने यहाँ पर चार इंजेक्शन लगाए चारों के लिए, ठीक है। तो ये हमारा कंट्रोलर हो गया, जैसे इसको हम इस टाइप से खींचेंगे तो ये आगे पीछे मूव करेगी। मैं आपको चला कर दिखा देता हूँ अब यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर अब इसको हम चलाएंगे, कैसे चलाते हैं।
<laughs> तो गाइज अभी हाल देखा आपने कैसे इसको मैंने चलाया है और कितना ज़्यादा अमेजिंग चीज़ है। मतलब यहाँ पर मैं इसको कुछ टेस्ट करके नहीं दिखा पाया आपको, क्योंकि अभी रात हो रही है, मैं यहाँ पर स्टूडियो के अंदर वीडियो बना रहा हूँ। आप सभी को पता है मैं अधिकतर वीडियोज़ जो स्टार्टिंग वाली होती है वो बाहर ही जाके बनाता हूँ, लेकिन अभी क्या है कि रात हो रही है इसलिए मैं बाहर नहीं जा पा रहा हूँ, क्योंकि आपको वीडियो भी देनी, काफ़ी लंबे समय से वीडियो नहीं आ पाई है, अपने तीन चार दिन हो चुके वीडियो नहीं आ पाई है, इसलिए मैं रात में ही शूट करके आपको रात में एडिट करके दे दूँगा। तो इसी टाइप से ये पूरा वर्क करता है। और गाइज इसमें आप छोटी मोटी मिट्टी विट्टी खोद सकते हो, लेकिन इतना ज़्यादा भी नहीं कि आप इससे पत्थर वत्थर उठा सकोगे, क्योंकि यार छोटे मोटे हमने यहाँ पर प्रोजेक्ट टाइप बनाए हैं यहाँ पर, ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा यूनिक है, दिखने में पूरा मॉडल है। ये जो आर्म है गाइस पूरी पूरी जैसे भी जैसी लग रही है। तो ये गाइस एक लाइक तो बनता है, एक लाइक ज़रूर कर देना अगर आपको वीडियो अगर अच्छा लगता है तो। रुकिए रुकिए गाइस, अभी क्या है कि इस वीडियो को मैंने कैसे बनाया है, कैसे शूट किया है, इस सारी चीज़ों को आपको अगर देखना है तो अपने व्लॉग वाले चैनल पर जाइए, आपको ये वाली वीडियोस मिल जाएगी जहां पर मैंने इसको कैसे शूट किया, कैसे बनाया है, सारा सामान आपको वीडियोस में मिल जाएगा। उस वाली ब्लॉग चैनल में बिहाइंड द जो सीन होता है वो आपको मिल जाएगा। ब्लॉग वाले चैनल की आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। अभी चैनल पे वीडियो नहीं आया है, आप जाके देख सकते हो। इस वीडियो को डालने के बाद एक दिन बाद वीडियो आ जाएगा आपके पास, ठीक है। तो जाइए उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, बाय एवरीबॉडी।